बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। देश की आर्थिक राजधानी से लेकर सभी जगह अब लगातार कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है। वहीं पिछले 24 घंटे की अगर बात करें तो कोरोना वायरस के 17,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। प्रदेश में अब संक्रमण दर सत्रह दशमलव तिहत्तर प्रतिशत तक पहुंच गई है। वहीं इस जानलेवा वायरस से नौ मौतें भी हुई हैं। वहीं सक्रिय मामलों की बात की जाए तो बढ़कर अब चालीस हजार तक पहुंच गए हैं। इस बीच कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए दिल्ली में एक बार फिर वीकेंड कर्फ्यू शुरू हो गया है। ये कर्फ्यू शुक्रवार रात 10 बजे से सोमवार सुबह 5 बजे तक लागू रहेगा। इस दौरान लोगों को बिना वजह बाहर निकलने की इजाजत नहीं होगी। इसके तहत कई पाबंदियां लगाई गई हैं। साथ ही जरूरी काम से जुड़े कुछ लोगों को बाहर आने जाने की रियायत भी दी गई है। वहीं सरकारी अफसर से लेकर कोर्ट के जज, hospital, airport, railway station, bus अड्डे और परीक्षा देने जा रहे लोगों को छोड़कर अन्य जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों के लिए डीएम ऑफिस से ई पास जारी किए जाएंगे।